दिवरूगर से दिल्ली के बीच चलने वाली ब्रह्मपूत्र मेल एक्सप्रेस का हो गया है विस्तार और इस वीडियो अग्डेट में हम जानेंगे यह ट्रेन कौन से नए डिल्वे स्टेशन को जाएगी और इसका समय सारनी क्या रहेगा वीडियो सुर करने से पहले अकर आपने वी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवस्र कर दें जिससे भारते डिल्वे का साला न्यूज अबडेट मिलता रहे तो चलिए सुरू करते हैं ट्रेन संक्या 15,955 और 15,956 ब्रंपूत्र मेल एक्सप्रेस जो की क्यूल पटना के रास्ते डिब्रूगर से ओल्ड दिल्ली को जाती हैं और डेल्वे ने अब इस ट्रेन का विस्तार करने पर विचार कर रहे हैं यह ट्रेन अब बड़ंपूत्र मेल का भागलपूर से दिल्ली के लिए खुलने का समय सुवा 7 बच कर 38 मिनट पर होगा और दिल्ली यह ट्रेन अगले दिन सुवा 6 बच कर 5 मिनट पर पहुंचेगी फिर वहां से जोथपूर के लिए यह ट्रेन दवाना होगी जो कि यह जोथपूर 6 बच कर 25 मिनट पर होचेगी साम में जोथपूर यह ट्रेन पहुंचेगी और जोथपूर से ट्रेन के चलने के लिए 5 रेलवे से समय मांगा गया है एक जुलाई को नया समय सार नी लागू होने वाला है और इस दोरान इस ट्रेन को लेकर के भी हरी जंदी मिल सकती है फिलाल यह ट्रेन पर नया समय सार नी पर विचार किया जा रहा है और मिली जानकारी का नुसार इस ट्रेन का विस्तार होने की भी बात कही जा रही है यह ट्रेन का विश्टार अब जोधपूर तक किया जाना है इसके साथ ही भागलपूर को एक सीधी नई ट्रेन मिल जाएगी जोधपूर के लिए और ब्रंपूतर मेल का विश्टार डिबरूगर से खुलने के बाद ओल दिल्ली होते हुए जोधपूर तक किया जाएगा और समय साथ ने भी आपको हमने बता दिया आने वाल एनेस वीडियो अपड़ेट में आपको इस ट्रेन के ठाड़ाओं के बारे में भी बात करेंगे और हम जानेंगे कि यह ट्रेन का समय साथ जोधपूर से कितना बज़ए होगा और यह जोधपूर कौन कौन से दिन के लिए ट्रेन आपको देखने को मिलेगे इस वीडियो को सेर करें कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूले चैनल को